तो आज की इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल ज़ीरो लेवल से इंग्लिश को सीखना सिखाएंगे कि कैसे इंग्लिश को बोलते हैं। आप लोग वीडियो में बने रहिए और जल्दी से वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए जल्दी से, और ज़रूर मेंशन करना यहाँ पर चैट बॉक्स में कि आप कहाँ कहाँ से हैं। आप अपने स्टेट को ज़रूर मेंशन कीजिएगा, मैं देखना चाहता हूँ कि आ, मुझे ये प्यार कहाँ से मिल रहा है, राइट। और आ, आज मैं बिल्कुल ज़ीरो लेवल से इंग्लिश की शुरुआत कैसे करते हैं मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। मैंने सोचा लाइव आता हूं, कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनको प्रॉब्लम होता है वीडियो देखने के बाद, वो क्लैरिफाई नहीं कर पाते कि इंग्लिश की आखिर शुरुआत कहां से की जाती है। तो इस वीडियो में थोड़ा सा डाउट क्लियर करने के लिए मैं लाइव आया। मैंने सोचा आधे पौने घंटे के लिए लाइव आता हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो जल्दी से बताइए कहाँ से हैं। Good evening sir, good evening. I am from Jharkhand at, okay. Neha Verma, good evening sir. Home, ठीक है, नाम तो नहीं पता चल पा रहा है। हेलो हेलो, कैसे हैं? तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जैसे आ, मैं लाइव बहुत रेयर आता हूँ, ये सेकंड टाइम है मेरा यूट्यूब पे मैं लाइव आया हूँ आप लोगों के लिए, और अब मैं लाइव अक्सर आया करूँगा। तो यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी बात मेंशन करता हूँ कि आप लोग मेरे यूट्यूब में जो प्लेलिस्ट में वीडियोस हैं उन वीडियोस को ज़रूर देखा करो। वहाँ पे मैंने बहुत सारी वीडियोस आप लोगों के लिए बनाई हुई हैं, वो आपका इंतज़ार कर रही हैं, राइट। और ज़ीरो लेवल से भी मैंने इंग्लिश को शुरुआत किया है, आप वहाँ पर प्लेलिस्ट में जाकर कुछ वीडियोस देख सकते हैं। ओके, सो uh, मैं वेट कर रहा हूँ और कुछ स्टूडेंट्स और आ जाएं, जुड़ जाएं, तो फिर हम इस क्लास को uh, शुरू करेंगे। और वीडियो को पूरा ध्यान से और एंड तक देखिएगा, बने रहिएगा वीडियो के अंदर, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको आ, कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आप मेरी वीडियोस को जो मैं आ, अपने यूट्यूब चैनल पे डालता हूँ बहुत आसानी से आप उनको समझ पाओगे, राइट। तो एक डाउट्स जो भी मेरी वीडियो को देखने के बाद आपके अंदर बनते हैं, जो भी डाउट्स बनते हैं, तो वो आज मैं उनको क्लैरिफाई करने के लिए लाइव आया हूँ आप लोगों के सामने, राइट। तो अभी हमारे साथ जुड़े हैं सात, ओके सेवन स्टूडेंट्स हैं हमारे साथ अभी। I want at least fifteen to twenty students in this.
ओके, English को सीखना कोई बहुत बड़ा हवा नहीं है, बस एक चीज़ आपको समझनी है कि जब हम English को सीखना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं, मार्केट में जाते हैं, वहाँ से बुक्स परचेज करते हैं और परचेज करने के बाद हम क्या करते हैं, हम अपने मन मर्जी से कोई भी पेज ओपन करते हैं और उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं। और यहीं पे हम सबसे बड़ी गलती करते हैं। हर एक चीज़ जो इस दुनिया में आप सीखना चाहते हो मेरे दोस्त, ध्यान रखना कि आपको उस चीज़ को सीखने के लिए बिल्कुल Starting से ज़ीरो लेवल से उसको सीखना पड़ेगा। अगर स्टेप बाय स्टेप किसी काम को करते हैं तो कामयाबी ज़रूर मिलती है, लेकिन अगर आप कुछ स्टेप मिस करते हो तो एक तरह से आप यूज़ कर रहे हो कि शॉर्टकट कर रहे हो। फॉर एग्जांपल, अगर आपको फर्स्ट पहली मंजिल पे जाना है तो आप क्या करोगे, आप जंप कर करके जाओगे, राइट, लैडर्स को, तो गिरने के भी चांसेस होते हैं और ऐसा भी हो सकता है कि आप जल्दी पहुंच जाओ। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि रियल लाइफ के अंदर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। रियल लाइफ के अंदर अगर आप कामयाब होना चाहते हैं, किसी भी चीज़, कोई भी सपना पूरा करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी और उसमें सेल्फ एफर्ट्स लगते हैं, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ, राइट। तो अभी हमारे साथ टोटल कितने लोग जुड़े हुए हैं? I think we have six people right now. मेरे को एक बार प्लीज़ बताइए कि मेरी आवाज़ बिल्कुल क्लियर आई आ रही है आप लोगों के पास? अगर आवाज़ क्लियर आ रही है तो प्लीज़ मैसेज में एक बार लिख दीजिए ताकि मैं इस क्लास को शुरू कर सकूं, right. How to do it, I don't know, do it. Okay, done. Okay, so Sachin Patel, good evening sir. Good evening Sachin. And Mayur ji कैसे हैं आप? <laughs> मैं आपके uh, सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा। एक्चुअली ऐप मेरा लॉन्च होने वाला है, कुछ उसमें प्रॉब्लम चल रही है, टेक्निकल इशू आ गया था जिसकी वजह से वो ऐप को मेरे को वापस उनको सेंड करना पड़ा, बट बहुत जल्द लॉन्च हो जाएगा आप लोगों के लिए, आप उसका बेनिफिट ज़रूर लेंगे, don't worry about that. Okay okay, on करो। So Anshika Patel, hello sir. Hello Anshika, sorry it's Anushka, Anushka, okay. Yes, app बहुत जल्दी लॉन्च करूंगा मैं, don't worry. So we have seven right now. हाँ चलिए मैं आपको बताता हूं। देखिए English को सीखने का जो सिंपल और बहुत ईजीएस्ट वे है ना, तो वो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। और मैं लाइव स्पेशली इन्हीं उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए आया हूं जो यूट्यूब पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो किया हुआ है, लेकिन उन्होंने शायद अभी नोटिफिकेशन बेल को प्रेस नहीं किया है, जिसकी वजह से ना मेरे लाइव का नोटिफिकेशन उनके पास आ पाया, राइट। और साथ ही मैं आपको बता दूं, कोई भी वीडियो मैं रिलीज करता हूं तो उस वीडियो को देखने के लिए तुरंत लोग नहीं आ पाते हैं और वीडियो को चार चार पाँच पाँच दिन के बाद देखते हैं। हालांकि देखते हैं, लेकिन आ, मेरे हिसाब से वो जो चीज़ जो ओल्ड हो जाती है ना थोड़ी सी, उसमें कहीं मज़ा नहीं रह जाता। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने लिखा है बिल्कुल ज़ीरो से शुरुआत करें। और कैसे बिल्कुल ज़ीरो से इंग्लिश की शुरुआत करें, जिन स्टूडेंट्स को ये ही नहीं पता कि इंग्लिश को सीखने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या है, तो इस वीडियो में वो डाउट क्लियर होगा आपका आज, राइट। तो क्लैरिफाई करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक टेबल और एक चार्ट मैंने दिया हुआ है। अब ये चार्ट क्या है, ये चार्ट बिना याद करे आप इंग्लिश को बोल ही नहीं सकते। आपको अगर ये नहीं पता कि आए, जिसको हिंदी में, मतलब हिंदी में मैं को इंग्लिश में बोलते हैं आए, ऐसे ही हम, अगर मुझे बोलना है हम लोग, तो हम की इंग्लिश क्या होती है, अगर मुझे ये नहीं पता तो मैं उसे इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करूंगा। हालांकि कुछ लोग आपने सुना होगा वो ये बोलते हैं कि इंग्लिश सीखने के लिए किसी और लैंग्वेज की नहीं, इंग्लिश टू इंग्लिश ही सीखना चाहिए। लेकिन इंडियन पीपल की एक मेजर प्रॉब्लम होती है और वो ये होती है कि वो किसी भाषा के माध्यम से ही किसी किसी भाषा को सीखते हैं। अगर आपको पंजाबी सीखनी है तो कोई पंजाबी फ्रेंड बनाओगे और फ्रेंड बनाने के बाद उससे कहोगे मुझे पंजाबी में कुछ सिखा, उसने बोला तुस्सी, आप कहोगे तुस्सी क्या होता है, तो वो हिंदी में बताएगा कि तुस्सी का मतलब होता है तेरा या तुझे। तब आपको हिंदी से आप उसे कहीं ना कहीं कनेक्ट करोगे, फिर आपको समझ में आएगी ये कहना क्या चाह रहा है। तो लैंग्वेज के माध्यम से ही लैंग्वेज को सीखा जाता है, तो ये बात तो बिल्कुल फैक्ट है। तो यहाँ पर आपको ये समझना है कि ये टेबल आपको at any cost you have to learn this table, this is very important, right. तो आप क्लास को शुरू करते हैं और मैं आपको बिल्कुल बेसिक से सिखाऊंगा, राइट। देखिए सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट है ना वो ये है कि आप चाहे हिंदी, मराठी, पंजाबी, इंग्लिश, उर्दू, कोई भी लैंग्वेज या कोई भी भाषा सीखने की शुरुआत जब करेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको बोलना क्या पड़ेगा, आपको बोलना पड़ेगा सेंटेंस, यानी कि वाक्य बोलना पड़ेगा। अब कोई भी भाषा बोली जाती है तो उसके लिए क्या यूज करते हैं आप, सेंटेंस, यानी कि वाक्य तो बोलते हैं। अगर मुझे बोलना है कि मेरे लिए एक गिलास पानी लेके आओ, पंजाबी में बोलोगे तो भी कुछ ऐसा ही बोलोगे, राइट। इंग्लिश में भी बोलोगे please bring a glass of water for me. तो यहाँ पर जब आप इंग्लिश बोलते हैं, बात करते हैं, इसी तरह से आपको सेंटेंस बनाना पड़ता है। तो कुल मिला के बात क्या है, सेंटेंस, यानी कि आप क्या करोगे, आप वाक्य बनाओगे। अब वाक्य जब आप बनाओगे तो वाक्य क्या होता है, वाक्य होता है दो तरह का। ध्यान रखना, कोई भी सेंटेंस होगा, कोई भी भाषा का कोई भी सेंटेंस वाक्य होगा, वो दो ही तरह का होगा। कौन कौन सा, एक तो होगा वो एक्शन, या तो वो एक्शन होगा, और या फिर वो क्या होगा, या फिर वो होगा नो एक्शन। अब ये नो एक्शन और एक्शन क्या है, ये आपको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक्शन का सेंटेंस वो सेंटेंस होता है जिसके अंदर सब्जेक्ट के द्वारा किसी काम को करने की या सब्जेक्ट के द्वारा किसी काम के होने की बात होती है। यहां पर आप देख सकते हो सेंटेंस लिखा है मैं अंग्रेजी पढ़ता हूं। अब मैं अंग्रेजी पढ़ता हूं, मैं जो है ये सब्जेक्ट है, ये काम करता है। क्या काम करता है, अंग्रेजी को पढ़ने का काम करता है ये। तो यहां पर सब्जेक्ट के द्वारा किसी क्रिया यानी किसी काम को करने की बात हो रही है। दूसरा सेंटेंस देखिए, तुम क्या करते हो, तुम खेलते हो, यानी कि तुम के द्वारा खेलने का काम हो रहा है। देखा आपने, अगर किसी सेंटेंस के अंदर कोई क्रिया आती है, जैसे पढ़ना, उठना, खेलना, भागना, दौड़ना, नाचना, तो आप समझ जाइए वो सेंटेंस एक्शन का सेंटेंस है। यहां तक क्लियर हो गया। लेकिन आप यहां पर देख सकते हैं लिखा है नो एक्शन। नो एक्शन का मतलब यह है कि सब्जेक्ट कोई काम नहीं करेगा, उसके स्टेट की बात होगी या उसके बारे में कुछ बताया जाएगा, बट वो कोई काम नहीं करेगा। कह लो कि वो आलसी है। यहां पर देखो एक स्टेट बताया, तुम एक डॉक्टर हो, लेकिन तुम कोई काम कर रहे हो, कोई क्रिया कर रहे हो नहीं, सिर्फ बताया कि तुम एक डॉक्टर हो। मैं बोलूं तुम एक स्टूडेंट हो, आप एक बहुत अच्छे विद्यार्थी हो, लेकिन कोई काम तो नहीं कर रहे ना, इसीलिए नो एक्शन के सेंटेंसेस में कभी कोई क्रिया या कोई वर्ब नहीं होती, यानी कि सब्जेक्ट के द्वारा किसी काम को करने की या सब्जेक्ट के द्वारा किसी काम के होने की बात नहीं होती। दूसरा सेंटेंस देखो, मैं बोलता हूं अगर इंग्लिश में मैं परेशान हूं, I am upset, तो अपसेट कोई वर्ब थोड़ी है। Go, drink, play, eat, laugh, right, ये जो देख रहे हो डिस्ट्रीब्यूट, राइट, इंटरफेयर, ये जो वर्ड्स है ना, ये वर्ब्स हैं, ये क्रिया का है, मतलब कोई काम करने की बात हो रही है यहां पर। लेकिन इन सेंटेंसेस में कोई काम करने की बात नहीं होती, इन्हें बोलते हैं नो एक्शन। तो आई होप आपको ये पता चल गया कि कोई सेंटेंस एक्शन होता है और कोई सेंटेंस नो एक्शन होता है। और अब मैं आपको ये बता दूं कि अक्सर जब आप इंग्लिश को सीखने की शुरुआत करते हैं तो आप यहां से करते हैं। मोस्टली आपको पता है 99.9% पीपल इंग्लिश को बोलने की शुरुआत कहां से करते हैं, और जितने भी, अ, इंस्टीट्यूट्स हैं जो इंग्लिश सिखाते हैं वो स्टार्ट कर देते हैं बच्चों को सिखाना किससे, Tense से। यहां से सिखा देते हैं। Tense सिखाएंगे, मॉडल वर्ब सिखाएंगे, एक्टिव पैसिव सिखाएंगे, बच्चा कंफ्यूज होकर रह जाता है, इंग्लिश कभी बोलनी आएगी नहीं आपको। इसका एक तरीका, एक वे होता है जो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, राइट। तो यहां पर क्या लिखा है, Tense. Tense से सीखना इंग्लिश को उससे भी पहले जरूरी है कि आप पहले नो एक्शन को समझ लो और इस पे अपनी कमांड बना लो। ये बोलना आपको आना चाहिए। अगर आपको ये बोलना आ गया तो टेंसेस तो पीछे पीछे भागेंगे आपके, तो इंग्लिश तो अपने आप बोलनी आ जाएगी आपको। लेकिन सबसे पहले आपको ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में बनाना और उन पे बोलने की कमांड बनाना है जिन सेंटेंसेस के अंदर कोई भी वर्ब या क्रिया ना हो। यहां पर देखिए, तुम एक डॉक्टर हो, मैं परेशान हूं, ये सेंटेंस देखा आपने, ये क्यों जरूरी है वो बताता हूं। ये पूरा देख रहे हो आप, ये क्या है, ये एक अर्थ है, राइट। अर्थ मतलब पृथ्वी। इस पूरी दुनिया में अभी इस वक्त आप देखो कितना टाइम हो रहा है, जो भी टाइम हो रहा है, जितने भी लोग इस दुनिया में आपस में बातें कर रहे हैं, आपके मम्मी पापा, मेरे माता पिताजी, या किसी के भाई बहन, कोई दोस्त बात कर रहे हैं, सहेलियां बात कर रहे हैं, इस दुनिया में कोई भी ड्राइवर बात कर रहा है, बस वाला कंडक्टर से बात कर रहा है, या कंडक्टर अपने चालक से बात कर रहा है, कोई भी किसी से बात कर रहा है, वो क्या कर रहा होगा पता है? वो एक्शन में बात कर रहा होगा। कहाँ जा रहा है, क्या खा रहा है, तुम क्या देख रहे हो, उसने तुम्हें क्या बोला था, तुम क्या पढ़ रहे हो, क्या तुम इस वीडियो को देख रहे हो। ये जब क्रिया करने का जो काम होता है ना, ये सारे सेंटेंसेस जो होते हैं एक्शन होते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि 97% लोग इस दुनिया के अंदर वो एक्शन में बात कर रहे होंगे, एक्शन में पूछ रहे होंगे, लेकिन केवल थ्री परसेंट लोग होते हैं जो इन सेंटेंसेस को इस वक्त बोल रहे होंगे। जैसे मैं आपसे बोलूं आपका नाम क्या है, मैंने ये थोड़ी बोला आप क्या कर रहे हो, मैंने क्या बोला है आपका नाम क्या है। मैं बोलूं ये एक मार्कर है और ये मेरा मार्कर है, इस सेंटेंस में कोई क्रिया नहीं है। मैं बोलूं मैं एक टीचर हूं, मैं एक टीचर हूं, मैंने ये नहीं बताया मैं करता क्या हूं, लेकिन अगर मैं बोलूं मैं पढ़ाता हूं तो देखो मैं यहां आ गया। तो इस तरह से आपको अपने माइंड के अंदर एक स्लैब बनानी है कि मैं जो सेंटेंस बोलने जा रहा हूं, जो मैं इंग्लिश में अब सामने वाले के फेस पे बोलूंगा, जो उससे बात करूंगा, कम्युनिकेट करूंगा, तो जो सेंटेंस मैं बोलने वाला हूं क्या वो एक्शन है या नो एक्शन है। बस ये आपको ना अपने माइंड के अंदर पहली स्लैब बना लेनी है और वही स्लैब मैंने यहां पर आपको बताई है, राइट। तो एक्शन और नो एक्शन, ये चीज समझ में आ गई। सबसे पहले किसे टारगेट करोगे? इसे नहीं, पूरा हिंदुस्तान इसको टारगेट करता है और इसकी वजह से इंग्लिश को नहीं सीख पाता। अरे आप यूट्यूब पर हो, आप इंस्टाग्राम पे हो, आप क्या करते हो, आप वीडियोस को ऊपर करते रहते हो, खिसकाते रहते हो ऊपर, तो उसके बाद वीडियोस पे वीडियोस आती रहती हैं और छोटे छोटे शॉर्ट्स आते रहते हैं, उनमें कोई Tense सिखा रहा है, कोई एक्टिव पैसिव, कोई मॉडल वर्ब्स, कोई शुड, कोई वुड, आप कंफ्यूज हो जाओगे। आपको बिल्कुल जीरो लेवल से सीखना है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक और ध्यान से देखिएगा और प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिए, क्योंकि इतने सारे सब्सक्राइबर होने के बाद भी वीडियोस में व्यूज़ ना आने का मतलब सिर्फ एक ही है कि यूट्यूब इन वीडियोस को आगे शेयर नहीं करता। तो आपकी बदौलत ये वीडियो उन गरीब बच्चों तक भी पहुंच सकती है, राइट। तो जल्दी से वीडियो को एक लाइक जरूर दे दीजिएगा। और यहां पर देखिए नो एक्शन के बारे में, तो अब हमने टारगेट क्या बनाया, हमने टारगेट बनाया कि हम पहले नो एक्शन को सीखेंगे, राइट। तो अब नो एक्शन को कवर करते हैं और ध्यान से देखिए कि इससे अगला स्टेप क्या है। आपने माइंड में स्लैब बना ली एक्शन की और नो एक्शन की, तो एक्शन को आप भूल जाओ, साइड कर दो, केवल टारगेट करेंगे थ्री परसेंट इंग्लिश को। अब ये थ्री परसेंट इंग्लिश क्या है, इसको बड़े ध्यान से देखो। अगर ये समझ में आ गई क्लास आपको तो सच में आप धमाल मचा दोगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए ओके, अब यहां पर आप देखिए मैंने क्या लिखा है, सेंटेंस यानी कि वाक्य। इसके बारे में एक बात और याद रखनी है, वाक्य कोई भी हो दो प्रकार का होगा, या तो वो एक्शन होगा या नो एक्शन होगा। अब एक और बात सीख लो, वाक्य कोई भी हो छह ही तरीके से लिखा या बोला जा सकता है। मेरा पर्सनल चैलेंज है सभी ऑल इंडिया सभी लोगों को, इस दुनिया का कोई भी वाक्य, चाहे आप मराठी, पंजाबी, गुजराती, उर्दू, तमिल, कोई भी भाषा सीख लो, कोई भी सेंटेंस आप बोलो, वो सेंटेंस सिर्फ इन सिक्स कैटेगरीज में ही फॉल करता होगा, अदरवाइज कोई सेवेंथ कैटेगरी होती ही नहीं है। मतलब ये छह ही तरीके से आप बोल सुन समझ सकते हो, सातवां तरीका है ही नहीं, राइट। देखो पहला सेंटेंस देखो, मोहन कमरे में है, ये मैंने पहला सेंटेंस बोला।
सेकंड क्या है, मोहन कमरे में नहीं है। बड़े ध्यान से देखना, मैं आपको बताऊंगा, ये बहुत गहराई वाली बात आपको बता रहा हूं आज। क्या मोहन कमरे में है, क्या मोहन कमरे में नहीं है, मोहन कमरे में क्यों है, मोहन कमरे में क्यों नहीं है। अब आप कहोगे कि सर ये मैंने पहले भी देखा है, सुना है, बिल्कुल सही, एग्जैक्टली करेक्ट। लेकिन अब इसको एक, एक वे देता हूं, एक नया मोड़ देता हूं, ध्यान से देखो। इस वाले सेंटेंस में देखो हमने लगाया सिर्फ है। जब ये वाला सेंटेंस बोला तो ये हो गया नेगेटिव। क्या हो गया, ये नेगेटिव सेंटेंस हो गया। अब यहां पर देखो ये क्या है, ये इंट्रोगेटिव हो गया। इंट्रोगेटिव मतलब क्वेश्चन मार्क, इसमें आप किसी से सवाल पूछ रहे हैं, क्या लगा हुआ है सेंटेंस में। उसके बाद ये देखिए ये क्या है, इंट्रोगेटिव नेगेटिव, यानी कि नहीं भी लगा हुआ है और क्या भी लगा हुआ है। तो क्या नहीं लगा, इंट्रोगेटिव प्लस नेगेटिव हो गया, तो इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव हो गया, ये नॉट लगा हुआ है इसके अंदर। उसके बाद देखिए मोहन कमरे में क्यों है, क्यों मतलब क्या होता है, W H family. W H family का कोई भी वर्ड लगा होगा, how much, how, what, where, which, whose, whom, ये सारे डब्ल्यू एच वर्ड्स होते हैं, राइट। तो ये लगा हो सकता है, या फिर डब्ल्यू एच फैमिली होगी प्लस नॉट लगा होगा। क्यों नहीं हो तुम डॉक्टर, तुमने खाना क्यों नहीं खाया, एक्शन में बोल सकते हो, नो एक्शन में बोलो। जैसे मैं बोलूँ यह एक पेन है तो मैं बोलूँ यह एक पेन क्यों है, मैं एक टीचर हूँ, अरे अच्छा आप टीचर हो, आप एक टीचर क्यों हो, क्यों नहीं हो। तो ये जो सिक्स कैटेगरीज मैंने आपको बताई हैं, जो सिक्स टाइप्स मैंने बताए हैं सेंटेंस के, ये आपको ध्यान रखना है। कोई भी सेंटेंस हो आपको इन सिक्स टाइप्स में उसे कन्वर्ट करना आना चाहिए। मैं आपको एक कंफ्यूज तो नहीं करना चाहता, लेकिन मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं। जरा एक सेंटेंस को देखिए, मोहन कमरे में है। अगर मैं इसको इंग्लिश में बोलूं तो मैं क्या बोलूंगा, Mohan is in the room, right. अब देखिए मैं करूंगा क्या, Mohan is in the room, Mohan is not in the room, is Mohan in the room, is Mohan not in the room, why is Mohan in the room, why is Mohan not in the room. मैंने ये सिक्स कैटेगरीज जो आपको दिखाई, मैंने इसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया इतनी जल्दी। क्यों कर दिया? मैंने इतनी जल्दी से कन्वर्ट इसलिए कर दिया क्योंकि मैंने इस पर प्रैक्टिस की हुई है और आज मैं ऑल इंडिया स्टूडेंट्स को लाइव पढ़ा रहा हूं यहां पर यूट्यूब पर, जस्ट बिकॉज कि मैंने इस तरह से प्रैक्टिस की थी। कहे कबीर सौ संत पिए वहु विधि अमृत पाए। तो मैंने जिस वे से सीखा है, मैं उसी वे से इस इंग्लिश लैंग्वेज को हजारों लोगों को, लाखों लोगों को सिखा सकता हूं, ये गारंटीड है, राइट। अगर आपको एक बार साइकिल चलानी आ गई तो किस वे में आपने साइकिल चलानी सीखी थी, बस उसी सिद्धांत को आप जितने लोगों पे लागू लगा दोगे, लागू कर दोगे, वो लोग भी आप ही की तरह चलाना सीख जाएंगे। सिंपल है, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो ये छह टाइप, इसके अलावा सातवां टाइप नहीं होता, ये बात पता चल गई। और आगे चलते हैं। अब यहां पर आप देख रहे हैं एक न्यू स्क्रीन आपके सामने आ गई है। अब आपको तीसरी बात, पहली बात कहती है सेंटेंस कोई भी हो, या वो एक्शन होगा या वो नो एक्शन होगा। दूसरा सेंटेंस कोई भी हो, वो छह ही तरह से लिखा, बोला, सुना, समझा जा सकता है। अब सेंटेंस के बारे में तीसरी बात कि किसी भी सेंटेंस की, किसी भी वाक्य की इंग्लिश जब आप बनाना चाहोगे, किसी को अपना दोस्त बनाओगे तो पहले जान तो लो वो है क्या चीज, क्या पता वो दोस्त बहरूपिया निकले, आपको धोखा दे दे। सेम उसी तरह से इन सेंटेंसेस का हाल है। ये कुछ सेंटेंसेस आपसे बन जाते हैं, किसी की इंग्लिश आपसे नहीं बन रही है और इसलिए आप इधर उधर भटक रहे हो कि इंग्लिश कोई सिखा दे, हमें तो कभी कुछ बोल लेते हो, कुछ नहीं बोल पाते। यहां पर बड़े ध्यान से समझिए, सेंटेंस, वाक्य में क्या क्या होता है, एक सेंटेंस के अंदर क्या क्या होता है, कैसे आप उसकी इंग्लिश फटाफट बना सकते हो, जैसे मैं बना लेता हूं या जैसे और भी इंग्लिश के यूट्यूबर्स पे आप देखें, यूट्यूबर्स जो है वो इंग्लिश पढ़ा रहे हैं यूट्यूब पर, वो कैसे बोल लेते हैं इतनी जल्दी इंग्लिश, तो उसका एक निचोड़ बता रहा हूं आपको। देखो, सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है कि देखो एक बात ध्यान रखना, हम एक्शन की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ नो एक्शन सेंटेंसेस की। अब नो एक्शन के अंदर सबसे पहले क्या देखो, यह है सब्जेक्ट, यानी कि कोई भी सेंटेंस हो उसमें एक कर्ता जरूर होगा। कौन होगा? कर्ता। कौन? कर्ता। तो एक सब्जेक्ट होगा, राइट। उसके बाद टाइम ऑफ वर्ड होगा। अब होता क्या है, ये जो is am are was were will be has have had will have, ये जितने भी होते हैं ना, आप इनको बोलते हो हेल्पिंग वर्ब्स। मेरा एक सवाल छोटा सा आपसे, ये नो एक्शन के सेंटेंसेस है, इसमें वर्ब तो है नहीं, क्रिया तो है नहीं, क्रिया तो हमारे लिए जहर है क्योंकि हम तो नो एक्शन सीख रहे हैं, और जब क्रिया है ही नहीं तो ये इज एम आर हेल्प किसकी करेंगे? तो ये हेल्पिंग वर्ब तो हुई नहीं, क्योंकि जब वर्ब ही नहीं है तो मदद किसकी करेंगे? तो यहां पर इनको क्या बोलते हैं? टाइम ऑफ वर्ड्स, समय की सूचना देने वाले शब्द। लिखा है ना यहाँ पे, समय की सूचना देने वाले शब्द, इन्हें बोलते हैं टाइम ऑफ वर्ड्स। यानी कि is am are was were will be जो भी हम पढ़ेंगे अभी, ये टाइम ऑफ वर्ड्स है। सब्जेक्ट की पहचान क्या है? किसी नाम, किसी का नाम होगा, किसी का भी नाम होगा, मेरे पिताजी का, आपके पिताजी का, आपका, सिस्टर का, भाई का, बहन का, रोहन, मोहन, सोहन, कोई भी हो सकता है, राजू हो, कोई भी नाम हो, या जिसके बारे में बात हो वो सब्जेक्ट होता है। एग्जाम्पल्स यहां है, अभी बताऊंगा, ध्यान से देखो, ठीक है। किसी का नाम या जिसके बारे में बात हो वो सब्जेक्ट होगा। टाइम ऑफ वर्ड होता है समय की सूचना देने वाले शब्द, है लगा हुआ है प्रेजेंट है, था लगा हुआ है पास्ट है। अगर मैं बोलूं मैं आ, कल घर पर होऊंगा, होऊंगा, अच्छा फ्यूचर की बात कर रहा है, तो ऐसे पता लगा लेते हैं ना आप। उसके बाद यहां पर क्या है, ऑब्जेक्ट। अब ऑब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड को छोड़ दो, सेंटेंस में जो भी बचता है ना वो सब ऑब्जेक्ट ही होता है। एग्जाम्पल से समझेंगे, ठीक है। सब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड को छोड़कर वाक्य में जो कुछ भी बचता है वो ऑब्जेक्ट कहलाता है, ठीक है। Last and final, full stop. किसी भी सेंटेंस, किसी भी वाक्य का अंत होगा तो फुल स्टॉप। अब इंग्लिश में तो बोलेंगे नहीं I am a doctor full stop, बोलने में नहीं बोलते, बट लिखते समय तो फुल स्टॉप लगाते हो ना, कॉमा लगाते हो ना, पता चलता है सेंटेंस अभी भी चालू है, शुरू है, या अभी और बाकी रह गया है, या फिर फुल स्टॉप लग चुका है, सेंटेंस का एंड हो गया है। तो ये वाक्य के अंत की निशानी होती है। सेंटेंस में चार बातें पता चल गई। अब यहां पर आप समझो कि एक सेंटेंस के अंदर आप ये चार चीजें अगर छांट लेते हो, ये इसको फाइंड आउट कर लेते हो कि where is the subject, what is the object in the sentence, right, and इसमें टाइम ऑफ वर्ड कहाँ पर है, मैं कौन सा लगाऊंगा, इज एम आर लगाऊं, वॉज वर लगाऊं, तो समझ लो कि आपकी धुंध छट जाएगी और आप इंग्लिश के सेंटेंसेस को आराम से बना लोगे, राइट। देखो सेंटेंस, मोहन कमरे में है। अब इस सेंटेंस के अंदर आप वैसे ही कलर से आइडिया लगा सकते हो कि इसमें सब्जेक्ट क्या है, इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, इसमें टाइम ऑफ वर्ड क्या है और इसमें फुल स्टॉप क्या है।
यहां पर आप देख सकते हो वहां पे सब्जेक्ट येलो कलर से लिखा हुआ है, तो इसमें कमरे में है, मैं बोलूं हु, यानी कि कौन, कमरे में कौन है, सवाल पूछो कौन है, सब्जेक्ट निकल के बाहर आ जाएगा। किसी भी सेंटेंस को पकड़ लो, मैं बोलूं यह एक पेन है, तो यहां पर देखो मोहन कमरे में है, कमरे में कौन है, किसके बारे में बात हो रही है, बात किसके बारे में हो रही है, मोहन की, तो मोहन इसका सब्जेक्ट हो गया। टाइम ऑफ वर्ड रेड कलर में है, तो यहां पर देखो यहां पे रेड कलर में क्या लिखा है, है लिखा हुआ है, ये क्या है, ये आपका टाइम ऑफ वर्ड है, राइट। ग्रीन कलर में देखो क्या लिखा है, सब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड को छोड़कर जो बचा वो ऑब्जेक्ट होता है। सब्जेक्ट क्या है, मोहन, मोहन को छोड़ दो, छोड़ दो मोहन को, हटा दो मोहन को। टाइम ऑफ वर्ड क्या था, टाइम ऑफ वर्ड था है, है को भी छोड़ दो, हटा दिया, दोनों को हटा दिया। बीच में क्या दिख रहा है आपको, क्या बचा, कमरे में, बस ये जो बचा यही तो ऑब्जेक्ट है, किसी को तो ऑब्जेक्ट कहते हैं। और अगर आपने ये छांटना सीख लिया, आप किसी भी हिंदी के सेंटेंस को चुटकियों में इंग्लिश में कन्वर्ट करना सीख जाओगे। किसी को बोलते हैं ट्रांसलेशन। कोई बोलता है मेरे को सर इंग्लिश बनानी नहीं आती, बनानी नहीं आती तो बोलनी कहां से आ गई। कई बोलते हैं सर मैं बोल तो लेता हूं लेकिन पता नहीं क्यों हेजिटेशन होती है। नहीं, हेजिटेशन नहीं, कॉन्फिडेंस की कमी है, आपको पता ही नहीं है इसका आंसर क्या है। आपका नाम क्या है, चलो मैं आपसे पूछूं आपका नाम क्या है, एक करोड़ बार पूछूंगा ना, बार बार आंसर दोगे और हर बार सही होगा। पता हूं क्यों? Because you are confident that that this is your name. If my name is Milap Gupta, I am confident, क्योंकि मुझे पता है मेरा नाम मिलाप गुप्ता ही है, और कोई भी मेरे से कितनी बार पूछेगा मैं हर बार करेक्ट ही बताऊंगा, राइट। लेकिन कोई मेरे से पूछे कि मेरे दादा के भी दादा का नाम क्या था, I am confused, I am little bit tensed कि मेरे दादा के दादा का क्या नाम था। और सच बताऊं, सच में ही नहीं पता। हमें दादा तक का पता होता है, परदादा तक का पता होता है, उससे आगे की कहानी हमें नहीं पता। इसी तरह से जब आपको इसके बारे में पूरी जानकारी नहीं है तो आप कभी कॉन्फिडेंट हो ही नहीं पाएंगे। कहाँ Tense वेंस और मॉडल वर्ब्स को सही से पूरी इंग्लिश फर्राटेदार आप बोल पाओगे जब तक आपको ये जड़ ही नहीं पता, बेस ही नहीं पता क्या होता है। ठीक है, तो बड़े ध्यान से समझने की कोशिश करें। इस सेंटेंस को देखिए, सोनिया का भाई चोर है। अब इस सेंटेंस में देखो सोनिया का भाई चोर है, ये इतना थोड़ा सा बड़ा सेंटेंस है, आपको लग रहा होगा कि यार सोनिया का भाई चोर है, इसमें सब्जेक्ट क्या है। ध्यान से देखो, किसी का नाम या फिर जिसके बारे में बात हो, अब ये पता कर लो चोर कौन है, आपके सामने सब्जेक्ट निकल के बाहर आ जाएगा। चोर कौन है, सोनिया। अगर सोनिया चोर है तो सोनिया ही सब्जेक्ट है, लेकिन आप मुझे बताओ क्या सोनिया चोर है? बात किसकी हो रही है, भाई की। चोर तो ये है, और ये भाई किसका है सेंटेंस के अकॉर्डिंग, ये भाई किसका है, सोनिया का। तो सोनिया का भाई, ये जो ये जो लाइन देख रहे हो सोनिया का भाई, ये सब्जेक्ट हो गया पूरा। इसमें तो सिर्फ मोहन था, यहां पे क्या लिखा है सोनिया का भाई, तो ये पूरा क्या हो गया, ये आपका हो गया सब्जेक्ट। है लगा हुआ है, ये टाइम ऑफ वर्ड है, इससे पता चलता है प्रेजेंट Tense है, इज एम आर का यूज होगा इसके अंदर। है लगा हुआ है, ये टाइम ऑफ वर्ड है, ठीक है। अब सब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड को छोड़कर बीच में क्या बचा, चोर, और ये जो बचा यही तो ऑब्जेक्ट है। सब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड को छोड़कर बीच में जो बचता है दैट इज ऑब्जेक्ट, राइट। तो यहां पर ये ऑब्जेक्ट है।
क्लियर हो गया। और लास्ट में फुल स्टॉप लगा हुआ है, जिसे पूर्ण विराम हम बोलते हैं हिंदी के अंदर, ठीक है। अब जरा इस सेंटेंस को देखो और फटाफट कमेंट करो कि इस सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट क्या है, जल्दी बताओ मुझे, कमेंट करो स्पीड से, मैं वेट करता हूं, मैं आपके आंसर चेक करता हूं, जल्दी बताओ। इसमें बताओ, लिखा है उसकी बहन मेरे साथ है, इस सेंटेंस में सब्जेक्ट बताओ जल्दी से क्या है, कमेंट करो स्पीड से बताओ मुझे, इसमें सब्जेक्ट क्या है, जल्दी बताइए, फास्ट फास्ट जल्दी कमेंट करके बताइए इस सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, जल्दी बताइए। सचिन बताइए जल्दी फटाफट, इस सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट अगर किसी को पता है तो लिखिए, फटाफट मैसेज लिखिए। उसकी बहन मेरे साथ है, इस सेंटेंस में सब्जेक्ट हमारा क्या है, जल्दी बताइए। सिस्टर, ओके, उसकी सब्जेक्ट है। अंजू पाल, नो, बिल्कुल गलत है ये। सिस्टर, सिर्फ सिस्टर, सिर्फ बहन, सिर्फ बहन सब्जेक्ट है, गलत, जल्दी। और जब सोचो सोचो, जब ये इतना सा कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं है, इंग्लिश कहां से आ जाएगी? किस किस की वीडियोस देखोगे यूट्यूब पे जाके? बिल्कुल जड़ से बता रहा हूं, ध्यान से देखो। और बताओ जरा, और आंसर करो, अगर कोई है तो प्लीज आंसर करे, शायद किसी का आंसर सही निकले। आ, सिस्टर कपिल, ओके, देखो गलत है या सही है ये फैसला आप नहीं करोगे, ये मुझे देखना है, लेकिन यहां से सीख कर जाओगे ये गारंटी मैं आपको पक्का दे रहा हूं, ये गारंटी मैं पक्का दे रहा हूं। इसलिए आंसर तो करा करो, जितनी गलतियां करोगे ना उतना जल्दी सीखोगे, बट एक प्रॉमिस, गलती रिपीट नहीं होनी चाहिए, ये ध्यान रखना। मुझे पता चल गया ना सामने वाले ने मुझे धोखा दिया है, कोई बात नहीं भाई, तू जीता, fool me once shame on me. और अगर उसने मेरे को दोबारा धोखा दे दिया तो किसकी गलती है? तो इसका मतलब है मुझे पता था वो धोखा दे रहा है बार बार और मैं फिर भी उसके साथ जाके चेप हो रहा हूँ। तो यानी कि आपको गलतियां तो करनी है लेकिन गलतियों को रिपीट नहीं करना, राइट। यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है, उसकी बहन मेरे साथ है। अब एक सवाल पूछ लो, कौन मेरे साथ कौन है, ये पूछ लो सवाल, मेरे साथ कौन है, मेरे साथ कौन है? उसकी बहन। कौन है मेरे साथ? उसकी बहन। तो यहां पर जो सब्जेक्ट हुआ वो हमारा हुआ उसकी बहन, ये हमारा सब्जेक्ट है। खाली बहन या खाली सिस्टर नहीं है, बात हो रही है उसकी बहन की। अच्छा यहां पे लिखा होता तेरी बहन या मेरी बहन, तो बहन किसकी तो किसी की तो है ना, कोई तो कनेक्टेड है, इसीलिए सब्जेक्ट जो है वो मेरी बहन, तेरी बहन या उसकी बहन, ये हो जाता है। तो यहां पर हमारा सब्जेक्ट क्या है? उसकी बहन, राइट। और ये क्या है हमारा, है है हमारा क्या है? टाइम ऑफ वर्ड। तो ये रहा हमारा उसकी बहन सब्जेक्ट, और है ये है हमारा टाइम ऑफ वर्ड। और सब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड को हटा दो, बीच में क्या बचता है? फटाफट लिखो, क्या बचता है बीच में, जल्दी बताओ। उसकी बहन और है दोनों को हटा दिया, बीच में बचा मेरे साथ, और ये मेरे साथ क्या है जल्दी बताइए।
जल्दी लिखिए फटाफट, पागल हो रहा हूं मैं, मेरे को आंसर चाहिए, जल्दी बताओ, बताओ बीच में क्या बचा। आप लोग आंसर कर सकते हो जल्दी। देखो उसकी बहन ये था सब्जेक्ट और ये था टाइम ऑफ वर्ड, राइट। बीच में क्या बचा? बीच में जो बचा वो है हमारा ऑब्जेक्ट, यानी कि सेंटेंस का ऑब्जेक्ट है। आई होप आपको subject, time of word, object और फुल स्टॉप के बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये सेंटेंसेस काफ़ी थे आपको समझाने के लिए, राइट। इसकी लगातार प्रैक्टिस भी कर सकते हो, प्रैक्टिस सेशन भी शुरू होंगे बहुत जल्द, इसमें आपको और बढ़िया और बहुत डेप्थ तरीके से मैं आपको बता दूंगा, राइट। फिलहाल हम इस कॉन्सेप्ट को आगे लेकर चलते हैं, यहां तक आपको पता चल चुका है, अब आगे चलते हैं। देखिए अब आपको क्या चीज करनी है, जब आपको किसी भी सेंटेंस के अंदर ये पता चल जाए कि सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है और टाइम ऑफ वर्ड क्या है, अगर आपको इतना पता चल चुका है तो इसके आगे जो इंपॉर्टेंट है वो आपको ये टेबल नंबर 1 है जो याद करनी है। जिस वे में मैं इंग्लिश लोगों को सिखाता हूं, मैं 17 साल से सिखा रहा हूं, जो वे है इंग्लिश को सिखाने का उसमें सबसे पहले ये टेबल नंबर 1 आप लोगों को जाननी बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ये टेबल नंबर 1 क्लियर नहीं है, I am damn sure that you will never speak English fluent, right. तो ये इंग्लिश को अगर फ्लुएंट सीखना है तो आपको ये टेबल नंबर 1 तो पता होनी ही चाहिए, तभी आप इंग्लिश को बोलने की शुरुआत कर पाओगे, राइट। जैसे आई मतलब मैं, माय मतलब मेरा, मी मतलब मुझे। अच्छा माय मतलब मेरा होता है, तो मेरी की इंग्लिश क्या होगी? मेरा, मेरी, मेरे, मेरे पापा माय फादर, तो यानी कि मेरे का मतलब भी माय होता है। मेरी मम्मी क्या इंग्लिश होगी? माय मदर। तो कंफ्यूज्ड नहीं होना है आपको, मेरा, मेरी और मेरे, इन तीनों की ही इंग्लिश ये माय होती है, ध्यान रखना। इसी तरह से आपको चीजें समझ के रखनी है, राइट। और मी का मतलब मुझे, यू तुम, योर तुम्हारा, यू तुम्हें। एक कंफ्यूजन और दूर करता हूं, बच्चों को ये लगता है, ओके वेट करना, एक मैसेज है, sir tomorrow is my English exam, can you give some tips so that I can score full marks, class 9 student please tell, हाँ प्लीज़। ओके एक्चुअली क्या है कि, uh, मैं आपको हेल्प ज़रूर करूँगा। uh, uh, आप एक काम करना, मैं अभी वीडियो के एंड में, वीडियो एंड हो जाएगा उसके बाद मैं आपसे पर्सनली, uh, जो है कांटेक्ट कर लूँगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर मेरी वीडियोस में होता है, राइट। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर करूँगा, वहाँ पे आप मुझसे पर्सनली बात करना, ठीक है। I will definitely, uh, find out some, some time to you, some time for you.
ओके, कोई बात नहीं, मैं आपको टिप्स जरूर दूंगा, will talk to you after this class, right. आगे देखते हैं, दे, वे, देयर, उनका, देम, उन्हें। ये बताने वाला था, ये जो यू है और एक ये यू है, इन दोनों यू में क्या डिफरेंस होता है ये एक थोड़ा सा बताता हूँ। ये जो केस है ना, ये सारे केस ये सब्जेक्टिव पार्ट होते हैं। अब बहुत ज़्यादा डेप्थ में ले जाऊंगा ना तो कंफ्यूज हो जाओगे थोड़ा सा, लेकिन फिर भी आपको समझना चाहिए। ये सेंटेंस के शुरू में मिलेंगे, Starting में मिलेंगे, ये सब्जेक्ट होते हैं, सब्जेक्ट हमेशा शुरू में होगा, ठीक है। ये जो होते हैं ये, ये सेंटेंस के ऑब्जेक्टिव पार्ट होते हैं, ये सेंटेंस के लास्ट में मिलेंगे। अब आप कहोगे कि सर एग्जाम्पल दे सकते हो, दे देता हूं। देखो अब जरा एग्जाम्पल देखो बड़े ध्यान से, कैसे पता चलेगा ये कौन सा यू है वो कौन सा यू है। देखो कैसे पता लगता है, हम लोग कैसे फाइंड आउट कर लेते हैं, मैं अभी आपको दिखाता हूं। देखिए ध्यान से, सबको पता है ना, ये बताने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब क्या होता है सबको पता है ना, <coughs> सॉरी सबको पता है ना क्या लिखा है ये, आई लव यू। प्यारे बच्चों इसका मतलब सबको पता है, बताने की जरूरत नहीं है। यहां पर आप देखो आई पहले लिखा हुआ है, ठीक है, और ये यू कहां है, ये बाद में। तो मैं सब्जेक्ट, मैं प्यार करता हूं, लव एक वर्ब है, प्यार करता हूं किससे, मैं प्यार करता हूं तुम्हें या तुमसे। तो समझ, समझ में आया ये यू कौन सा वाला लगा हुआ है, तो ये हमेशा लास्ट में मिलेगा आपको, तुम्हें, मैं तुम्हें प्यार करता हूं, ठीक है। अब जरा केस को घुमाते हैं, ठीक है। अब यहां देखो मैंने क्या लिखा, यहां मैंने लिखा, यहां मैंने क्या लिखा, यू लव मी। अब देखो, अब ये यू कौन सा है पता है, ये है तुम, तुम या आप, तुम प्यार करते हो किसे, मुझे। अब ये देखो ये आगे मुझे वहां पर, तो ये यू सेंटेंस के Starting में है तो ये तुम हो गया, और सेम स्पेलिंग का यू अगर सेंटेंस के लास्ट में है तो कौन सा हो गया, तुम्हें हो गया। क्लियर हो गया? इस तरह से इस टेबल को ना पूरा याद कर लेना, राइट। ही का मतलब, शी का मतलब वह, ही लड़के के लिए लगता है, बॉय के लिए, शी गर्ल के लिए लगता है। अगर कोई लड़की है तो मैं बोलूंगा she is a good girl, अगर कोई लड़का है तो मैं बोलूंगा he is a good boy. Clear हो गया? अब वैसे यहाँ पर देखिए इट लगा हुआ है, इट का मतलब क्या होता है, यह है, ये केवल निर्जीव वस्तुओं के साथ लगता है। अब आजकल सजीव के साथ भी यूज होना लग गया है इसका। इंग्लिश जो है वो ट्रांसफॉर्म होती रहती है एवरी ईयर टू ईयर, ठीक है। तो यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आना चाहिए, ये आपको टेबल याद होनी चाहिए टिप्स पे। I, my, me, you, your, you, they, their, them, he, his, him, she, her, her, we, are, us, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एक ये टेबल नंबर 1, और दूसरा आपको पता होना चाहिए ये कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। अब ये कॉन्सेप्ट क्या है, बड़े ध्यान से देखो, इस कॉन्सेप्ट के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जब आप एक सब्जेक्ट के बारे में पता कर लोगे तो उसके बाद क्या लगाओगे, इंग्लिश में किसी से बात करोगे तो आप समय भी तो बताओगे कि जिस बारे में आप बात कर रहे हो वो बात प्रेजेंट की है, पास्ट की है या फ्यूचर की है। जैसे मैं घर पर, मैंने क्या बोला, मैं घर पर, या मैं बोलूं मेरे पिताजी कमरे में, कमरे में क्या हैं, कमरे में थे या कमरे में होंगे, कैसे पता चलेगा? आपने बोला सर आप कहां पर हो, मैं बाजार में। अब बाजार में के बाद मैंने छोड़ दिया सेंटेंस और फोन कट गया, आपको पता नहीं चलेगा बाजार में हैं, बाजार में थे या बाजार में होंगे। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी तो पता होना चाहिए ना कि जो बात की जा रही है वो प्रेजेंट की है, पास्ट की है, फ्यूचर की है। तो जनाब वो ये टेबल ही आपको बताएगी। अब यहां पर ध्यान से देखो, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, राइट। हमें किस काल में कौन सी क्रिया या फिर आप टाइम ऑफ वर्ड बोल सकते हैं या हेल्पिंग वर्ब बोल सकते हैं, फिलहाल इसको समझने के लिए का यूज करोगे, ये बता रहा हूं। सब्जेक्ट है, ये है प्रेजेंट। अगर प्रेजेंट में आई के साथ कुछ लगेगा तो वो या तो एम लगेगा या हैव लगेगा, ठीक है। यू के साथ या तो आर लगेगा या हैव लगेगा। तो इसका ना आप एक बहुत जबरदस्त सा स्क्रीनशॉट ले लो पहले, मैं तो ये चाहता हूं स्क्रीनशॉट लो फटाफट, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। आई होप कि आपने ले लिया, नहीं तो वीडियो को जब मैं इसको यूट्यूब पर डालूंगा तो वहां पे जाके पॉज करके आराम से ले लेना, ठीक है। ऐसे ही वी यानी कि हम, इसके साथ अगर प्रेजेंट में देखें तो आर और हैव लगेगा। तो ये प्रेजेंट में आप देख सकते हो ये सामने लगे हुए किसके साथ क्या क्या लग सकता है, ठीक है। ऐसे ही पास्ट में है, अब पास्ट में क्या है, आई के साथ क्या लग सकता है, वर्ज और हैड। ये ना प्रेजेंट की, पास्ट की और फ्यूचर की कैटेगरी 1 और कैटेगरी 2 की वीडियोस ना मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में ना भरी पड़ी हुई हैं, आप जाके देख लेना, आपको दिख जाएंगी। ये तो मैं रिपीट कर रहा हूं इसको और 17 साल से यही पढ़ाता आ रहा हूं। तो यहां पर आप इन कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझो। और ऐसे ही सेम किसके साथ क्या लगेगा पास्ट में, ये है सेम सब्जेक्ट्स के साथ अगर फ्यूचर में लगेगा तो विल बी और विल हैव, और ये चेंज नहीं होता, ये चेंज नहीं होता। अब आपको एक चीज और बता दूं, आप ये भी कह सकते हो कि सर शैल बी भी तो होता है, हमने तो किताब में देखा था शैल बी होता है, लेकिन आजकल ये सरकारी दस्तावेजों में दिखाई देगा या फिर कॉन्फिडेंशियल जो मैटर्स होते हैं ना उसमें दिखाई देगा, अदरवाइज ये होता ही नहीं है। अब शैल बी का यूज ना अब बंद हो गया, शैल हैव का यूज भी अब बंद हो गया, लगभग लोग विल बी और विल हैव से ही यूज करते हैं। और जैसे ही आप इंग्लिश की गहराइयों में चले जाओगे ना, जब आप मॉडल वर्ब सीख रहे होंगे, मैं आपको बताऊंगा ये शैल का यूज बंद क्यों हो गया, इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है, बट बहुत ही मस्त कहानी है, बताऊंगा किस दिन, ठीक है। तो यहां पर ये कॉन्सेप्ट देख लो और इसका स्क्रीनशॉट आपने ले लिया हो तो बहुत अच्छी बात है। अब मैं आपसे सिर्फ यही कहना चाहता हूं, क्योंकि मैं आज मैंने एक प्लान किया था कि मैं यूट्यूब पे एक बार लाइव आता हूं और देखता हूं मेरे साथ कितने स्टूडेंट्स कनेक्ट होते हैं। बेसिकली मैं आपको बता दूं कि लाइव आने का प्रॉपर जो टाइम मेरा होगा ना, वो होगा इवनिंग का। आज मैं सिर्फ आप लोगों के लिए आया जस्ट ये चेक करने के लिए कि कितने स्टूडेंट्स हैं जो कनेक्टेड हैं, जो मेरा इंतजार कर रहे हैं। I really feel very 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 nice, very good to see all of you here in this live session. But मैं uh, अब लाइव आऊँगा, डेली आऊँगा या फिर एक दिन छोड़ एक दिन आऊँगा, ये मैं डिसाइड करके आपको बहुत जल्द बता दूंगा, बट मैं लाइव ज़रूर आऊँगा, राइट। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें, और प्लीज़ एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे कि अगर आप मुझे इतना पसंद करते ही हो तो कम से कम वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर देकर जाना, राइट। और अगर कुछ लोग हैं जो नए आए हैं तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। मैं इस सेशन को यहीं पे एंड कर रहा हूँ। यहाँ तक जो मैंने आपको पढ़ाया है, और इस वीडियो को मैं अभी यूट्यूब पर भी डाल रहा हूँ, इस वीडियो को दो बार तीन बार देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा कॉन्सेप्ट को, क्योंकि इंग्लिश की शुरुआत यहीं से होती है। अगले सेशन के अंदर हम इस कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाएंगे। आई होप कि मैं लाइव आऊँगा कल, सेम टाइम आ जाऊंगा। आप प्लीज़ आएँ और वीडियो का उत्साह और मेरा भी उत्साह बढ़ाएं। और साथ में एक काम छोटा सा और करना है आपको, आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर, जो भी आपका फ्रेंड सर्कल है उनके साथ, राइट। तो आई होप कि इस वीडियो के अंदर मैंने जितना भी आपको पढ़ाया है, सिंपल सेंटेंसेस नो एक्शन के जो भी क्राइटेरिया था, जो थोड़ा बहुत आपको बताना चाहिए था, मैंने आपको बताया है। मेरे को थोड़ा सा इजाज़त दीजिए, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में कल same time on YouTube platform और लाइव मिलूंगा आपसे, राइट। मैं मिलाप गुप्ता मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.